3 दिन बासी मुंह खाएं, ये सिर्फ 2 दाने, चेहरे पर झुर्रियां, शरीर की कमजोरी, थकान, हड्डियों की कमजोरी, शुगर रोग, कोलेस्ट्रॉल, पेट के रोग, मोटापा और ये दिल से जुड़ी बीमारियां आपको कभी नहीं होंगी। नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चमत्कारी चीज के सेवन की विधि के बारे में बताएंगे जो आपके शरीर की बहुत तरह की बीमारियों का इलाज है। दोस्तों इसका सेवन करने से आपके शरीर की हर तरह की कमजोरी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। दोस्तों आपको कमजोरी क्या है वो आप भूल जाएंगे। दोस्तों आपके चेहरे पर कभी झुर्रियां नहीं आएंगी, आपके चेहरे पर ग्लो आ जाएगा। दोस्तों आपको थकान फील नहीं होगी, जो आज तक आप थका थका सा फील करते थे तो दोस्तों आपकी एक्टिवनेस बढ़ जाएगी। दोस्तों आपके शरीर में हड्डियों की कमजोरी नहीं होगी, क्योंकि ये नुस्खा कैल्शियम का खजाना है और आपके शरीर की हड्डियों को वज्र के समान मजबूत बनाने का काम करता है। दोस्तों इस नुस्खे को लेने से आपका शुगर का लेवल यानी जो डायबिटीज की बीमारी आपकी अनकंट्रोल चल रही थी वो कंट्रोल में आ जाएगी। आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल बिल्कुल सही हो जाएगा, बैड कोलेस्ट्रॉल की मात्रा आपके शरीर में सही हो जाएगी। दोस्तों आपका मोटापा छूमंतर की तरह गायब हो जाएगा, आप बिल्कुल स्लिम और फिट बन जाएंगे। पेट के रोग, कब्ज, गैस और एसिडिटी की समस्या आपको नहीं होगी। आपका पाचन तंत्र मजबूत हो जाएगा और आपको ये दिल की बीमारियां होने का खतरा भी नहीं होगा। आपकी हार्ट ब्लॉकेज सही हो जाएगी और आपको heart attack नहीं आएगा। आपका दिल भी मजबूत बन जाएगा। दोस्तों आज की इस वीडियो की जो मुख्य सामग्री है वो है दोस्तों अंजीर। और दोस्तों अंजीर के बारे में कौन नहीं जानता। कुछ फल ऐसे होते हैं जो फल के रूप में तो स्वादिष्ट लगते ही हैं, लेकिन सूखने के बाद सेहत के लिए और भी गुणकारी हो जाते हैं। दोस्तों अंजीर भी उन्हीं फलों में से एक है। इसे फल और ड्राई फ्रूट दोनों प्रकार से ही खाया जाता है। दोस्तों यह जितना स्वादिष्ट है यह बीमारियों के लिए भी उतना ही कारगर है और आपके पूरे शरीर को बिल्कुल निरोगी बनाने का काम करता है। दोस्तों अब जानते हैं कि इससे होंगे क्या क्या फायदे, उसके बाद आपको बताएंगे इसके सेवन का सही तरीका। वजन को घटाने के लिए दोस्तों अंजीर वजन के घटाने में बहुत अधिक फायदेमंद है। इसलिए दोस्तों मोटे लोगों को अंजीर खाने की सलाह दी जाती है, क्योंकि यदि वो अंजीर का सेवन करते हैं तो इससे उनके पेट, कमर और जांघों की चर्बी मक्खन की तरह पिघल जाती है। पाचन तंत्र, दोस्तों यदि आपका पाचन तंत्र कमजोर है और आपको पेट का कोई भी रोग है, आपको कब्ज की समस्या है, पेट में गैस की समस्या है या फिर एसिडिटी की समस्या है, दोस्तों तब भी आपको इस अंजीर का सेवन करना चाहिए, क्योंकि ये अंजीर फाइबर का बहुत अच्छा स्रोत है जो आपके पाचन तंत्र को मजबूत बनाने का काम करता है और आपको इन सभी तरह के पेट के रोगों से भी बचाने का काम करता है। दोस्तों क्या आपके शरीर की हड्डियां कमजोर हैं या आपके शरीर के अंदर कैल्शियम की कमी है? दोस्तों तब भी आपको अंजीर का सेवन करना चाहिए, क्योंकि अंजीर कैल्शियम, पोटासियम और मैग्नीशियम से भरपूर है जो आपके शरीर की हड्डियों को वज्र के समान मजबूत बनाने का काम करता है। और दोस्तों यदि आपके शरीर की हड्डियां मजबूत होंगी तब आपको हड्डियों से जुड़ा कोई भी दर्द नहीं होगा और बहुत तरह के दर्दों का मुख्य कारण ये हमारे शरीर की हड्डियों की कमजोरी होता है। कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए दोस्तों अंजीर में पैक्टिन नाम का एक घुलनशील फाइबर होता है जो कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने में बहुत अधिक प्रभावी है। अंजीर में मौजूद फाइबर आपके पाचन तंत्र में अतिरिक्त कोलेस्ट्रॉल को साफ करता है, उसे खत्म करने के लिए कोलेस्ट्रॉल को आंतों तक लेकर जाता है। इसलिए दोस्तों आपको अंजीर का सेवन करना चाहिए यदि आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल की बहुत अधिक मात्रा है, बैड कोलेस्ट्रॉल बहुत अधिक है, क्योंकि इसमें ओमेगा 3, ओमेगा 6 फैटी एसिड और फाइटोस्टेरोल मौजूद होता है जो शरीर में प्राकृतिक कोलेस्ट्रॉल संश्लेषण को कम करने के साथ साथ ब्लड प्रेशर की बीमारी में भी बहुत अधिक कारगर है। हृदय रोगों से बचाव के लिए दोस्तों कोरोनरी हृदय रोग एक घातक बीमारी है जिसमें हमारे हार्ट में ब्लॉकेज हो जाती है और हमें heart attack के आने का डर रहता है। और दोस्तों ये अंजीर का सेवन आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को सही करता है जिससे कि आपको ये हार्ट ब्लॉकेज की समस्या नहीं होती। ये ट्राइग्लिसराइड रक्त में मौजूद वसा को कणों को कहते हैं जो हृदय रोगों का एक मुख्य कारण है। और दोस्तों ये अंजीर उसको ही सही कर देता है जिससे आपको कोई भी हार्ट ब्लॉकेज नहीं होती और ना ही आपको heart attack के आने का डर रहता है। डायबिटीज रोग, अमेरिकन डायबिटीज एसोसिएशन के अनुसार अंजीर मधुमेह को कंट्रोल करने में अति सक्षम है। अंजीर की पत्तियों का सेवन शुगर के रोगियों की इंसुलिन के इंजेक्शन पर निर्भरता को कम करता है। अंजीर पोटासियम का एक स्रोत है जो शरीर द्वारा किए जाने वाले शुगर के अवशोषण पर कंट्रोल रखता है। यह ब्लड शुगर के स्तर में आने वाले उतार चढ़ाव पर रोक लगाकर मधुमेह रोगियों के लिए एक बहुत फायदेमंद औषधि की तरह काम करता है। दोस्तों यदि आपकी आंखों पर चश्मा लगा हुआ है और आप अपनी आंखों की रोशनी को बढ़ाना चाहते हैं तब भी दोस्तों ये आपके लिए एक वरदान की तरह काम करता है और आपकी इस आंखों की रोशनी को बढ़ाने का काम करता है। तो देखा दोस्तों कितना फायदेमंद है इस अंजीर का सेवन। अब जानते हैं दोस्तों आपने इसका सेवन करना कैसे है ताकि आपको इसका भरपूर फायदा मिले। तो आपने क्या करना है दोस्तों, अंजीर को लेकर रात भर पानी में भिगोकर रख देना है और सुबह बासी में इसके 2 से 4 दाने आपने खा लेने हैं। 2 दाने खाएंगे आप तब भी प्रॉपर है, 2 से 4 दाने तक आप इसके खा सकते हैं, ये पीस जैसे मैं आपको इस वीडियो में दिखा रहा हूं। तो दोस्तों यदि आप इसके 2 दानों का सेवन करते हैं तब आप अपने पूरे शरीर को निरोगी बना सकते हैं, अपने शरीर की इम्यून पावर को बढ़ा सकते हैं, चेहरे पर ग्लो ला सकते हैं, आपकी उम्र बढ़ने की प्रक्रिया रुक जाएगी, आपके चेहरे पर झुर्रियां नहीं आएंगी, आपका चेहरा दमकता चमकता रहेगा, शरीर की कमजोरी जड़ से खत्म हो जाएगी, आपको थकान नहीं होगी, कोलेस्ट्रॉल की समस्या का इलाज होगा, मोटापा कंट्रोल में होगा, हड्डियों की कमजोरी जड़ से खत्म हो जाएगी, पेट का कोई रोग नहीं रहेगा, दिल की बीमारियां नहीं रहेंगी और आपकी डायबिटीज भी बिल्कुल सही हो जाएगी। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज ही से इस अंजीर का सेवन शुरू कर दीजिए यदि आप अपने शरीर को निरोगी बनाना चाहते हैं और बहुत तरह की बीमारियों से बचे रहना चाहते हैं। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।